Hello friends, welcome to Civil Engineers on YouTube channel. Friends, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ calculation of cement, sand, aggregate and water for M fifteen grade of concrete. यानी कि हम एम फिफ्टीन ग्रेड की Concrete के लिए cement, send, aggregate और वाटर का कैलकुलेशन कैसे करते हैं इस बारे में आपको बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, जिससे कि हर एक न्यू का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आता हूँ अपने मैं टॉपिक की और calculation of cement, sand, aggregate and water for M fifteen grade of concrete. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एम फिफ्टीन ग्रेड का यहाँ पे एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा कि वन एम क्यूब में कितनी हमें cement, send और aggregate लगती है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए कि एम फिफ्टीन ग्रेड का रेशियो क्या होता है। तो वो होता है एक रेशियो दो रेशियो चार, ठीक है, ये रेशियो हो गया। उसके बाद मटेरियल के हमें कुछ डेंसिटीज़ पता होनी चाहिए, जिससे कि जैसे कि अगर हमें वेट चाहिए हो केजी में, जैसे कि cement जो भी हम परचेस करते हैं मार्केट से वो केजी में परचेस करते हैं, ठीक है, तो इसलिए हमें डेंसिटी cement की हमें पता होनी चाहिए। तो डेंसिटी ऑफ मटेरियल्स में फर्स्ट है क्या, cement. तो cement की डेंसिटी क्या होती है, 1440 केजी प्रति मीटर क्यूब, ठीक है, ये cement की होगी। उसके बाद सैंड, तो सैंड की होती है कितना, 1450 टू 1600 केजी प्रति मीटर क्यूब। अब यहाँ पे आप कहोगे मैंने यहाँ पे 1450 टू 1600 ये क्यों लिखा हुआ है, एक क्यों नहीं लिखा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप किस एरिए में आप क्लियर है, ठीक है, जैसे कि यूपी में सैंड लोगे तो उसकी डेंसिटी कुछ और होगी और आप चले जाओगे महाराष्ट्र में तो ये दोनों जगह में ही मतलब कि सैंड की जो डेंसिटी होती है उसमें डिफरेंट आपको मिलेगा, ठीक है। अगर आपको चाहिए कि आपकी सैंड जो आप यूज़ कर रहे हो उसकी एक्यूरेट आपको डेंसिटी पता चल जाए, तो इसके लिए आपको लेबोरेटरी टेस्ट करनी होगी सैंड की, ठीक है। तो उसके बाद आपको करेक्ट आपकी सैंड की क्या डेंसिटी है वो आपको पता चल जाएगी। तो सैंड की डेंसिटी अब आप समझ गए हो यहाँ पे मैंने ये क्यों लिखा हुआ है। इसके बाद aggregate, तो aggregate की भी सेम सैंड के जैसे डेंसिटी होती है 1450 टू 1500 केजी प्रति मीटर क्यूब, यानी कि एक्यूरेट अगर आपको aggregate की आपको डेंसिटी चाहिए तो इसके लिए भी आपको लेबोरेटरी टेस्ट करना होगा, तभी आपको aggregate की आपको एक्यूरेट आपको डेंसिटी पता चल पाएगी, ठीक है। तो aggregate के यहाँ पे मैं क्या कैलकुलेशन लूँगा वो मैं आपको आगे बता रहा हूँ। उसके बाद हमें कैलकुलेशन क्या करना होगा, उसके बाद हमें निकालना है सम ऑफ रेशियो, ठीक है, यानी कि जो ये हमारी एम फिफ्टीन ग्रेड की Concrete जो हम यूज़ करने वाले हैं उसका सम ऑफ क्या होगा, ठीक है, सम ऑफ निकाल लेंगे तो उसके बाद हम फॉर्मूले रख के वैल्यू को हम सॉल्व करेंगे। तो सम ऑफ रेशियो क्या हो जाएगा हमारा one plus two plus four, ठीक है, यानी कि ये रेशियो जो उसको हम प्लस कर देंगे तो आ जाएगा कितना सेवन, ठीक है, सम ऑफ रेशियो हमारा सेवन आ गया। उसके बाद हमें क्या करना होगा कि material required for one M cube, ठीक है, यहाँ पे मैं आपको वन एम क्यूब के लिए मटेरियल रिक्वायर्ड आपको बताऊंगा कि कितना cement, send, aggregate और वाटर लगेगा वन एम क्यूब के लिए एम फिफ्टीन ग्रेड की Concrete के लिए, ठीक है। बाकी आपको जिस एरिया में आपको कंक्रीटिंग करना है एम फिफ्टीन ग्रेड की, उस हिसाब से आपको जितना मतलब कि एम क्यूब आपको करना है उस हिसाब से आप कैलकुलेशन करोगे, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको वन एम क्यूब के लिए बता रहा हूँ। तो फर्स्ट हमें क्या करना होगा, first convert wet volume to dry volume, ठीक है, यानी कि जो हमारा वेट वैल्यूम है वो वन एम क्यूब है, ठीक है। वन एम क्यूब जो हमें उसे कन्वर्ट करना होगा इसमें ड्राई में, ठीक है, क्योंकि ड्राई में क्या होता है वॉल्यूम थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि उसके अंदर एयर वाइट्स वगैरह भी इंक्लूडेड रहते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, वन एम क्यूब में वन पॉइंट फाइव फोर से हमें यहाँ मल्टीप्लाई करना होगा। ये हमारा वन पॉइंट फाइव फोर एक कॉन्स्टेंट वैल्यू है, इसका यहाँ पे हम क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसके ऊपर मैंने एक फुल डिटेल वीडियो बनाई हुई है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आई कार्ड में भी आपको मिल जाएगी। अगर आप देखना चाहें तो जाके देख सकते हैं। तो बस यहाँ पे one into one point five four कर देंगे तो आ जाएगा कितना, one point five four M cube ही आएगा, ठीक है। वन एम क्यूब के लिए हमें करना था इसलिए, ठीक है। इसके बाद नंबर वन हमें क्या करना है, वॉल्यूम ऑफ cement रिक्वायर्ड, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ cement रिक्वायर्ड हम कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए सिंपल हमारा फॉर्मूला होगा क्या, ratio of cement upon sum of ratio into dry volume, यानी कि रेशियो ऑफ cement, यानी कि जो हम रेशियो यूज़ कर रहे हैं one ratio two ratio four M fifteen grade की Concrete के लिए, ठीक है। तो उसमें cement का क्या रेशियो है वो अपॉन सम ऑफ रेशियो, यानी कि जो ये हमने निकाला है सम ऑफ रेशियो वो, और इंटू ड्राई वॉल्यूम, यानी कि ये जो हमारा ये वॉल्यूम आया हुआ वो हमारा ड्राई वॉल्यूम है। तो उससे यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो कि cement कितना हमें एम क्यूब रिक्वायर्ड होगी cement, वो एम क्यूब में आप हमें आंसर मिलेगा, ठीक है। तो सारी वैल्यू को रख देते हैं। तो रेशियो ऑफ cement हमारा कितना था, वन था, सम ऑफ रेशियो हमारा सेवन था, ड्राई वॉल्यूम हमारा वन पॉइंट फाइव फोर है। अब इसको हमें सॉल्व कर लेना है तो एम क्यूब में हमारा आंसर आया है कितना, zero point two two M cube, ठीक है, यानी कि zero point twenty two M cube ये हमें एम क्यूब में हमें रिक्वायर्ड होगी cement. अब हमें क्या निकाल लेना है कि कितना के जी हमें निकालना यूज़ होगी, ठीक है, cement. तो उसके लिए क्या करना होगा, सिंपली cement इन के जी के लिए जो ये हमारा एम क्यूब में आंसर है उसमें हमें डेंसिटी ऑफ cement से हमें मल्टीप्लाई कर देना होगा। डेंसिटी ऑफ cement कितनी होती है ये मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ, वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी, ठीक है। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो के जी में रिक्वायर्ड cement हमारा आ जाएगा कितना, three hundred sixteen point eight K G, ठीक है, यानी कि इतना के जी cement हमें रिक्वायर्ड होगी। इसके बाद नंबर ऑफ बैग, तो नंबर ऑफ बैग हमें कैसे निकालना है, जो ये हमारा के जी वेट आया है, ठीक है, उसमें हमें फिफ्टी से हमें डिवाइड कर देना होगा, क्योंकि एक बैग का जो cement का वेट होता है वो होता है फिफ्टी के जी, ठीक है। एक बैग में फिफ्टी के जी cement होती है, तो यहाँ पे फिफ्टी से रिक्वायर्ड जो cement हमें के जी में उसमें डिवाइड कर देंगे फिफ्टी से, तो आंसर आ जाएगा हमारा कितना नंबर ऑफ बैग हमें रिक्वायर्ड होगा। तो यहाँ पे आ जाएगा कितना, six point three three bags, छः दशमलव तीन तीन बैग्स हमें रिक्वायर्ड हो गए। यानी कि अगर हमें बैग में परचेस करना है तो हमें सेवन बैग परचेस करने पड़ेंगे, और बाकी अगर छः बैग, और बाकी आपको ये मिल जाए अगर थ्री थ्री का आपको यहाँ ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री से फिफ्टी में लोगे तो जितना मतलब कि वेट आएगा वो आपको उतना के जी अलग से और परचेस करना होगा अगर आप खुली लेना चाह रहे होगे। और बाकी बैग में तो आपको सेवन लेना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके बाद हम देख लेते हैं सैंड का कैसे हमें कैलकुलेशन करना है। पॉइंट नंबर टू के वैल्यूम ऑफ सैंड, तो इसके लिए रेशियो सैंड का जो था वो upon sum of ratio into dry volume, ठीक है। तो ये सारी वैल्यू होगी, इसको हम सॉल्व करेंगे तो आ जाए कितना zero point forty four M cube, यानी कि सैंड जो हमें रिक्वायर्ड होगा zero point forty four metre cube इतना सैंड हमें रिक्वायर्ड होगा। अगर हम चाह रहे हैं हमारा आंसर किसमें है, क्यूबिक फिट में, ठीक है। तो क्यूबिक फिट के लिए हमें क्या करना होगा, जो ये हमारा एम क्यूब में आंसर आया उसमें हमें thirty five point three one four seven से हमें मल्टीप्लाई करना होगा, क्योंकि एक एम क्यूब इसकल टू कितना होता है Thirty five point three one four seven, ठीक है, ये होता है वैल्यू, ठीक है। तो इससे हम यहाँ मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं जीरो पॉइंट फोर फोर में, तो आंसर आया कि-, कितना 15.53 क्यूबिक फीट, यानी कि हमें क्यूबिक फीट में सैंड कितनी रिक्वायर्ड होगी, 15.53 क्यूबिक फीट। अगर आप चाहो कि आपका आंसर आए किसमें, ब्रास में, क्योंकि कुछ कुछ जगह पे मैंने देखा कि जो सैंड लोग परचेस करते हैं वो ब्रास में करते हैं। तो ब्रास के लिए क्या होगा, इन ब्रास के लिए भी 0.44 जो ये हमारा एम क्यूब में आंसर है उसमें हमें डिवाइड करना होगा 2.831 से। क्यों? क्योंकि एक ब्रास इक्वल टू होता है कितना, 2.831 मीटर क्यूब, ठीक है, यानी कि इतना होता है एक ब्रास इक्वल टू। तो बस यहाँ डिवाइड करना होगा 2.831 से, तो हमारा आंसर है कितना, 0.155 ब्रास, यानी कि इतना ब्रास हमें सैंड रिक्वायर्ड होगी। ये हमें ब्रास में निकाल लिया। अब इसके बाद है क्या, वॉल्यूम ऑफ aggregate. तो वॉल्यूम ऑफ aggregate हमें कैसे निकालना है, सेम फार्मूला है cement और सैंड की तरह, ratio of aggregate upon sum of ratio into dry volume. तो रेशियो ऑफ aggregate कितना था हमारा, 4 था, वो है ये, सम ऑफ रेशियो 7 था, ड्राई वॉल्यूम 1.54 था। इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आया कितना, 0.88 मीटर क्यूब। ये हमारा आंसर है किसमें, मीटर क्यूब में। अगर आप चाहो आपका आंसर किसमें आ जाए, क्यूबिक फीट में, तो उसके लिए वही सेम तरीका है जैसे हमने ऊपर यूज़ किया हुआ था, क्या 35.3147 से यहाँ मल्टीप्लाई कर देना है, जो हमारा ये एम क्यूब में आंसर आया उसमें, तो आंसर आ जाएगा हमारा कितना क्यूबिक फीट में, 31.07 क्यूबिक फीट, यानी कि इतना क्यूबिक फीट हमें aggregate रिक्वायर्ड है। अब आप चाहो कि आपका आंसर आए किसमें, ब्रास में, तो ब्रास के लिए भी सेम यही जो हमारा ये एम क्यूब में जो आंसर आया है उसमें 2.831 से हमें क्या करना होगा, डिवाइड। क्यों? क्योंकि एक ब्रास इक्वल टू कितना होता है, 2.831 मीटर क्यूब, ठीक है। तो बस यहाँ पे ये डिवाइड कर दिया एम क्यूब वाली वैल्यू में, तो हमारा आंसर आया कितना, 0.31 ब्रास, ठीक है। ये ब्रास में हमारा आंसर मिल गया हमें। अब आपको क्या निकालना है, लास्ट वाटर रिक्वायर्ड। तो वाटर रिक्वायर्ड कैसे आपको निकालना होगा वो देख लिए। वाटर रिक्वायर्ड के लिए हमें सिंपली क्या करना है, 0.40 से हमें मल्टीप्लाई करना होगा जितना केजी हमें क्या cement रिक्वायर्ड होगी, ठीक है। जितना केजी cement रिक्वायर्ड होगी उसमें हमें 0.40 से हमें मल्टीप्लाई करना होगा। क्यों? क्योंकि जो ये हमारा M15 ग्रेड के Concrete होती है उसमें नॉर्मल कंडीशन में जब हम कंक्रीटिंग कहीं भी करेंगे M15 ग्रेड की, तो वहाँ पे हमें क्या करना होता है कि 0.14 से हमें मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा कितना, 126.72 लीटर्स, ठीक है। यानी कि इतना लीटर हमें वाटर रिक्वायर्ड होगा M15 ग्रेड की Concrete के लिए, ठीक है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमें comment करके ज़रूर बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी है, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank for watching.